उत्ता प्रदेश का लखिमपूर खेरी जहां पर हिंसा की वज़ेजा आठ लोगों की जान गई जिसमें चार किसान दो बीजीपी के कारे करता एक रिपोर्टर और एक ड्राइवर शामिल है यह सब की शुरुवात हुई 25 सिदंबर से जब लखिमपूर खेरी की nya अजय मिश्या टेहनि अपने सांसेदी शेतर में एक कारे क्राम में शामिल होने आए अजे मिश्रा टेहनी ग्रेय राज्य मंत्री भी है और जब ये अपने कारेकरम में शामिल होने आये तब इस कारेकरम के दोरान कुछ नराज किसानों के ग्रूप ने अजे मिश्रा टेहनी को काले जटे दिखाए इसका विरोध किया जिसके चलते अजे मिस्टर टेनी नराज हो गया और नेता जी ने ये बयान दिया कि वो इन जैसे लोगों को दो मिनिट में ठीक कर सकते है इसके बाद किसानों का ये जो नराज ग्रूप और नराज हो गया और इन्हों ने तै किया कि ये लोग तीन अक्टबर को जब उत्तर मुपुंग के मंतरी केशचव प्रसांड मारे नराज जिसमें कहा जाता है कि कुछ समाजवादी पार्टी के भी मेंबर्स थे वो लोग उस हेलीपाड पूक कभजा कर लिया और इसके चलते केशब प्रसान मौर्य को लखिंपूर खेरी वाया रोड आना पड़ा और उस कारिक्रम में केशब प्रसान मौर्य के संग ग्रेर राज्यमत्री अजे मिश्र टहनी भी शामिल हुए अब सवाल ये आता है कि ये हिंसा वगर शुरू हुई कैसे अब देखिए जब केशब प्रसान मौर्य का ये कारिक्रम चल रहा था तो उसी के कुछ देर बाद ही एक खबर आए कि हेलीपैट के पास हिंसा शुरू हो गई है वहाँ पर भारी भीड़ी कठा हो गई है और साती म अशिश मिश्रा अजे मिश्रा टैनी के बेटे चला रहे थे और वो भी सौ किलमेटर पर ते गंडे के रफ्तार पे और उन्होंने विरोत करते हुए किसानों के पर गाड़ी चड़ा दी दूसरा पक्ष ये कहता है कि गाड़ी हरियों मिश्रा चला रहे थे ना कि आशिश म मिश्रा जिनकी बाद में पीट किसानों ने हत्या कर दी और तीसरा पक यह कहता है कि गाड़ी हर्यों मिश्रा ही चला रहे थे पर इतना बाड़ी घीड देखकर पत्राव होते देख उन्होंने गाड़ी प्रदर्शन कारियों पर चड़ा दी अब मेरा सवाल यह है कि क्या एक किसान यह हिंसा में शामिल होगा किसी गाड़ीयों को जलाएगा हैली पैट पर कबजा करेगा किसी बीजीपी के कारे करता है रिपोर्टर को जान से मारेगा यह एक अपने आपने सोचने वाली बात है अब देखिए क्योंकि यह मामला उत्ता प्रदेश का है तो जाहिर सी बात है राजनीती की रोटिया तो सिखनी है और वही हुआ सबसे बहले अपनी राजनीती की किसमत चमकाने पहुँची प्रियंका गांधी वाडरा अब जब प्रियंका गांधी लखिंपुर केरी पहुँच गई तो हमारे छोटा भीम राहूल गांधी ना पहुचा हो नहीं सकता वो भी पहुँचे और साम्दे कई बड़े बड़े नेता जज़ अखिलेश्यादव, चरणजी सिंग चन्नी, वुपेश बगेल, लवजो सिंग सिद्धू सब पहुचे अपनी राजनीती की किसमत चमकाने और ये दिखाने की उननों को किसानों से कितना लगाव है हमने ये भी देखा कि किस तरीके से राकेश तिकेट के बया पर बयान शुरू हो गए जब लखिंपुर खेई में ये मामला हुआ, देखे, किसानों की डेथ हुई, ये अपने आपे दुखत बात है, लेकिन कहां चले जाते हैं ये सारे नेता, जब राजस्थान में एक किसानों को जो ग्रूप है, जब वो विरोध प्रदर्शन कर र रख राता तब उस पे जब पुलिस लाटी चार्ज कर दी, तब कितने नेता उन्हें कुछ कहां, कितने बनाय राकिश ते कहते हैं, जीरो, अच्छा, हमने ये भी देखा कि चरंजी चिंग चन्नी, जो पंजाब के मुख्यमंत्री है, और बुपेश बकेल, जो 36 गड़ के म अब यही पैसा, अपने राज्य के किसानों को क्यों नहीं देते हैं, जो सूसाइड कर लेते हैं, उनको देने के लिए आपके पैसा नहीं है, पर लखिम पर खेरी में जो किसानों की जो डेथ हुए, उसको देने के लिए पैसा है, वा भाईया, अब भुपेश बकेल की में बात करूँ वो लखनाव पहुँचे उस समय पहुँचे जब इनके राज्ये के एरिया में हिंसा हुई थी और बहुत जबर्दर हिंसा हुई थी क्योंकि दो ग्रूप आपस में टकरा हुए थे धार्मिक रीजन्स की वज़े से और इसके चलते उस एरिया में कर्फ्यू लग पहुचे राजनेता वगर यह सब तो जाहिर जी बात है मीडिया भी पहुचेगी और मीडिया भी पहुची उधर इसको बड़े जोर शोर से कवरेज करी एंड एवरीथिंग पर यही मीडिया शांत हो जाती है जब मामला उत्तर प्रदेश नहीं जब मामला आता है राजस् इसका सुवो मोटो लिया सुवो मोटो यानि कि बिना किसी की पी आईल फाइल किये सुप्रीम कोट इस मामले में अपने आप संग्यान लेना चलिए ये बड़ी अच्छी बात थी कि सुप्रीम कोट ने इसका सुवो मोटो लिया लेकिन क्या सुप्रीम कोट ओफ इंडिया स सुवो मोटो लेगा उन किसानों के लिए जो पे लाटी चार्ज हुई राजिस्थन में क्या सुप्रीम कोड सुवो मोटो लेगा उन पालगर साधूस के लिए जिनका महराष्ट्रा में डेथ हुआ ये एक सवाल मेरे मन में उठ रहा है अंत में मैं बस यही कहूंगा कि देख को युत्तर प्रदेश की पुलिस ना गिरफतार किया और तब किया जब बहुत प्रेशर वगरे पढ़ गया उत्तर प्रदेश की पुलिस पे यूपी की कॉर्मेंट पे वरना उससे पहले मेरे को निन लगता है यह लोग अरेस्ट भी करते आशिश मेश्रा को तो देखिए कहीं न कहीं मैं कहूंगा कि यूपी के पुलिस ने अरेस्ट करने में काफी लेट हुई है और एक और चीज है कि देखिए कानून अपना काम कर रही है और तो कि फेक सिंपेती दिखाने से यह अपनी राजनीदी की रोटियां सेखने से कुछ नहीं होगा या फिर अजे हैं तो और मैं अपने जो पॉलिटीशन जो वहाँ पर अपनी राजनीदी की रोटिया सेख रहें उनसे यहीं कहूंगा कि आप इस चीज़ पर फोकस करें कि किस तरीके से इंडिया ग्लोबल सुपर पावर बन सकता है उस चीज़ पर फोकस करेंगी तो बहुत बहतर होगा क तो कि देखें जनता बहुत समझ जा रहा है जनता भी जानती है कि कौन फेक से इंपेति दिखा रहा है और कौन हमारे साथ है आपकी क्या रहा है इस लखिंपूर खेरी के वाइलेंस पे यह मुझे कमेंट सेक्स में जरूर बताईए वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और चैनल को सब्स्राइक बढ़ना ना भूलें तब तक के लिए मैं शेर साबू साइनिंग ओफ एंड जाहेंद